उनर किलिंग का मामला सामने आया उर्तर प्रदेश मुरादाबाद कोतवाली बिलारी के गाउं तेवर खास में 18 वर्षिये युवक की चाकूँ से गोद कर हत्या से हलकम परिजनों ने पड़ोसी युवक को पर लगाया हत्या का आरोप प्रेम संबंध के चलते आरोपी पहले भी कर चुके थे मारपी पुलिस ने दो आरोपियों को हिरासत में लिया मुरादाबाद में बिलारी कोतवाली खेतर के तेवर खास गाउं में उस वक्त थड़कम्त मच गया जब राद दो वजे इंतजार के बेटे शारुक की गाउं के ही पांच युवकों ने चाकों से गोद कर हत्या कर दी आरोप है कि शारुक के हत्या करने वाले पांच युवक शारुक के घर के पास ही रहते थे और अपनी बेहन के साथ शारुक द्वारा बाचीत करने से नाराज थे। इसी बात की रंजिश को लेकर पांचो यूवकों ने शारुक के राद दो वजे घर में घुसकर उस वक्त हत्या कर दी जब शारुक घर में सो रहा था। हमलावरों ने उन पर भी हमला किया जिस पर वो भी घायल हुए। पुलिस ने मृतक शारुक के पिता के तहरीर पर मामला दर्ज कर हत्या रोपी नदीम, वसीम, सलीम, हुसेन, गुल मोहमद शान को गिरफतार कर लिया है। पुलिस अब जाच कर हत्या का सही कारण पता लगा गर में घुसकर 18 साल के शारुक की हत्या के बाद से इलाके में हड़कम बंच गया है। इक ठेड़ पता के दोती पतना के पुलिस को सुचना देती है। ऑरण लिया है। किस से में पुलिस पहुंची है। करीब दो बज पनी पुलिस। ऑच फिर क्या देखा आपने। आपने तो मारत अबाद देखा पनी उसे। मारकर जानल अब पने। अब आप मेरे मारा है कितने लोग थे पाच लोग है है किया नाम आप पार गुड़ कोन है है हाई पाच लोग थे संनुक घर में से आए और पहाच होना है तो क्या नाम उनका इंतिजार तो क्या उनमें मार्पीट हुई थी का भी देल यहां मार्पीट हुई हाफता पाई हुई बचाने के नहीं बचाव करना बापको आवाज दी अपने हमारे कौन-कौन लोग थे मानने वाले पहचाना कोच हाँ बसी शलीम नदीम सन्नु करना पूर सब्सक्राइब करें तो आनके पूरी रंजिस लिखा लिया ना वोता सवरा गाड़ी पैसा है किया रंजिच्टियासी कुछ भी पहली पना कोई लड़ाई हुई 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 कुछ ना कुछ भी रंजिस ना थी अचाना की आम लगिया थे लिग्साई काहा की इसमें कुछ प्रेव संबंद जैसा मामलत सामने आया है, उसमें दो लोगों को राट में ही गिरफतार कर लिया गया है, सेज विधिक करवाई की जा रही है, जल सेज बचे हूँ, जो भी यार होती है, पकड़ लिए जाएगा, इसमें गायल की कुछ है क्या है, एक गायल को ही ले यह है, उसके पिता उनके पिता जी को हल्की सिविल को ले खरोच सी दिख रही है, तो वही उसके चस्चे जवाँ है, उसके पिता जी, इंतजार हो सेड़, किक,